सोंदर जिले के विडमगन स्थाना छेतर के अंतरगत जारखनव यूपी के बॉर्डर पर लॉकडाउन के दौरान सील किये गए बॉर्डर पर सघन चेकिंग कर वाहनों का बड़े ही कडाई से जाज किया जा रहा है इसी दौरान आज लॉकडाउन के दूसरे राज में फोसे स्रमिक से भरी ट्रक पुलिस की आँख में धूल चोकर चले आ रहे थे जिन्हें आज रविवार की दोपहर ग्यारा बजे विडमगंज पुलिस के दौरा पकड़ा गया है ट्रक में सरमिक भूसे की तरह भर कर फरीदबाद से अपने घर को जाने हैं तुर ट्रक पर बैठे हुए थे कई जीलों के बार्डर होने के बाद भी इनकी पकड़ नहीं हो सकी और सभी जगा के पुलिस को चक्मा देकर चलते आ रहे थे लेकिन सोनब्रद के अंतिम छोर विडमगंज बार्डर पर इस्ठिद विडमगंज पुलिस के द्वारा पुलिस अध्यक सोनब्रद आसी स्रिवास्तों के निर्देश पर रविवार को बड़ी सफलता मिली चेतरा दिकारी दुद्धी संजे वर्मा के नेत्रिवत में सरकिल के हर थानों पर वाहनों की चेकिंग हेतू पैनी नजर रखने माले पुलिस कर्मी और दरोगा जाकन बॉर्डर पर तैनाग विडमगंज थाना प्रभारी के सगन चेकिंग के दौरान स्रमिकों से भ्रटक पकड़ा गया है पुलिस के दारा इन्हें पकड़ने के बाद इनका नाम पता नोट कर दुद्धी के स्वाफ कर्मी की टीम कोविड-19 के प्रभारी टीम के डक्र संजे गुपता के नेत्रिवत में इनकी चेकिंग की जा रही है जानकारी के अनुसार पता चला कि ये सभी ल निकले थे यह सभी लेवर बिहार जा रहे थे जिसमें वैसाली जिले के आठ बांगा जिले के साथ मुंगैड जिले के 24 वा जमुई जिले के दो लोग समलित हैं रात्री में कर शुमसान जगा देखकर यह लोग गाड़ी के नीचे उत्रे थे तभी ने पकड़ लिया गया त्री यह ट्रक जो बिहार के जिला बैसाली और मुंगे के कुछ मज़ूर जो हर्याना के परिदाबाद जिले के वलब गण में तारे कर रहे थे फैक्ट्रियों में उन लोगों को जार्फन बॉर्डर से बिहार ले जाने का प्रियास कर रहा था यह तत्ते संग्यान में आय प्रिदाबाद में था तो वहां पर रहने वाले जो ब्यार के जो मज़ूर थे जो वैशाली और मुंगे जिले के थे उन लोगों ने से अपने साथ ट्रक में लोगों ले चलनी की बात करी तो इस पर यह 17 तारी को बलब गण हर्याना से इन सभी 94 मज़ूरों को ट्रक में ल पर देख करके चला था आज पादाकाल यहां जन्पसोनभद और जारकंड की सीमा पर इसको जन्पसोनभद की पुलिस ने रोका तो यह तक्त्र प्रकास आने पर 94 लोगों को उतार कर इनका मेडिकल प्रिश्चन कराये गया है इनको जन्पसोनभद ने एक जारकंड की सीमा